नमस्कार स्वागातियापका इंडिया निउस ट्विंटीएट में आईए बात करते हैं उत्तरप्रदेश की कुछ खास कबूर्टी उत्तरप्रदेश के लखनव दारूल उलूम देवबंद ने नमास के लिए जारी किया फत्वा मोलाना खालिद रशीट फरंगी महली लोगडाउन बढ़ने की सिती में इद और अलविदा की नमास को लेकर फत्वा इद के लिए नए कपड़े जरूरी नहीं जो आपके पास हैं उन्हीं का इस्तमाल करें मौलाना खालिद रशीद फरंगी महली लोगडाउन बढ़ने पर मस्जितों को परमीशन ना मिलने पर वर्तमाल में वस्था लागू रहेगी मौलाना खालिद रशीद फरंगी महली का बयान लखनौ से सिरास हैदर की रपोर्ट लखनौ के जनाब फैजर रह्मान सिद्धिकी साहब ने दारुलूम फरंगी महल के दारुलिफ्ता में ये एक इस्तिफ्ता सा दाखिल करके ये जानना चाहा कि इस पर फत्वा जारी किया जाए कि अगर लॉग डाउन एक्स्टेंड होता है तो बिर ईद और अलविदा किस तरीके से उसकी नमाज पढ़ी जाए और किस तरीके से ईद मनाई जाए तो इस सलसले में दारुलिफ्ता फरंगी महल की तरफ से फत्वा जारी करते हुए ये बाते कहीं गई हैं कि ईद फित्र के लिए नए कपड़े का इंतजाम करना जरूरी नहीं है बलके आपके पाँ जो भी अच्छे से अच्छे कपड़े हों बेस पॉसिबल कपड़े हों उन्हीं कपड़ों को पहन कर ईद की नमाज पढ़ी जाए और उसी तरीके से अगर मस्जिदें को मस्जिदों को खुलने की पर्मिशन नहीं मिलती है लॉप डाउन एक्स्टेंड होता है तो उस सूरत में जिस तरीके से अभी तक मसाजिद में इमाम मौजिन के अलावा तीन लोग नमाज रोजाना की अदा कर रहे हैं तो उसी तरीके से वही पाँच लोग मस्जिद में इड की भी और अलविदा की भी नमाज अदा करें और इसके अलावा बकिया लोग जो हैं वो अपने अपने घरों पर इड की नमाज अदा करें और उसका शरी मसला ये है कि ईड की नमाज के लिए चार लोगों का कम से कम चान मर्दों का होना जरूरी है तो जिसके गहर में भी चार मर्द हैं तो उनमें से एक इमामत करें और बकिया लोग नहीं के पीछे नमाज अदा कर लें और अगर खुदबा याद ना हो तो फिर उसमें पहले खुदबे में सूर फात्या और एक कोई सूरत पढ़ ली जाए और दूसरे खुदबे में दुरूश शरीफ और कोई दूआ पढ़ ली जाए तो इससे इंशालला ईड की नमाज हो जाएगी और उसी के साथ साथ ये भी कि इस फट्वे में कहा गया है कि ईड़ के दिन सब लोग अपने घरों इंपर इसी वईया भाएं घरों पर ही खुशियां मनाएं कोई किसी के भी घर मिलने ना जाए अपने घर के बाहर ना जाए बलके अपने दोस्तों और रिष्तेदारों को फून और मुबाइल के जरीए से ही ईड़ की मुबारगबाद दी जाए ना किसी से हाथ मिलाया जाए और ना किसी के गले मिला जाए और ज्यादा से जादा गरीबों की मदद की जाए और नमास के बाद ईड़ की नमास के बाद सब लोग एक बार फिर से अल्लह से दूआ करें कि आला ताला इस COVID-19 की बिमारी से हमारे मुलक और बूरी दुनिया को जल से जल नजात दे